साथियों नमस्कार, मेरा नाम है नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National Janmat. प्रकाश पुंज जब किसी खास वस्तु को प्रकाश देता है या व्यक्ति को प्रकाश देता है तो जैसे ही वो प्रकाश पुंज बंद होता है उसी त, उस तरी, उसी तरीके से उस व्यक्ति पर या वस्तु पर प्रकाश पड़ना बंद हो जाता है। यानी कि दूसरे प्रकाश, दूसरे के प्रकाश से चमक रहा व्यक्ति उस खास प्रकाश पुंज के समाप्त होने के बाद उसकी चमक फीकी पड़ जाती है। मैं बात करने जा रहा हूं आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके खास सिपहसालार अमित शाह की। दोनों एक दूसरे के प्रकाश से चमक रहे हैं और जैसे ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का प्रकाश समाप्त होगा, स्वाभाविक है अमित शाह का भी प्रकाश समाप्त हो जाएगा। दोनों के सीने में एक दूसरे के इतने राज दफन हैं कि दोनों का अस्तित्व एक साथ है और दोनों की समाप्ति होगी तो वो भी एक साथ साथ होगी। मैं आज समाप्ति की बात क्यों कर रहा हूं? क्या तीन विधानसभाओं में जो, जो कांग्रेस आई है तीन तीन राज्यों में, वहां के चुनाव को देखते हुए बात कर रहा हूं? मैं वहां कुछ चुनाव को देखते हुए तो बात कर ही रहा हूं, उससे एक स्टेप आगे बढ़ते हुए मैं बात कर रहा हूं संघ के नेताओं के बयान को देखते हुए, क्योंकि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, जिसको आप RSS या संघ के नाम से ज्यादा जानते हैं, वो भले ही ये कहता हो कि हम एक गैर राजनीतिक संगठन है, हमारा राजनीति से कोई लेना देना नहीं है, हमारा डायरेक्ट भारतीय जनता पार्टी से लेना देना कोई नहीं, मतलब नहीं है, लेकिन हकीकत यही है, ये सब कोई जानता है कि आपका सीधे तौर पर लेना देना तो है ही, बल्कि इतना लेना देना है कि वहां पर आपके हुक्म की तामील भी की जाती है। तो अब जब संघ के नेताओं के इस तरह के बयान आने लगे हैं, जिससे दिखने लगा है कि वो नरेंद्र मोदी से नाराज हैं, तो अगर नरेंद्र मोदी से नाराज हैं तो अकेले नरेंद्र मोदी से नाराज नहीं हो सकते, इस जोड़ी से नाराज होंगे, क्योंकि बहुत इस पूरे भारतीय जनता पार्टी के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ कि गुजरात राज्य का ही प्रधानमंत्री और गुजरात राज्य का ही राष्ट्रीय अध्यक्ष, तो फिर जब इन पर सवाल उठ रहे हैं एक पर, तो दोनों पर सवाल उठने लाजमी हो जाएंगे। सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं बयान की मोहन भागवत की, जो संघ के सुप्रीमो माने जाते हैं या संघ के सरसंघ चालक हैं। उन्होंने हाल में ही एक बयान दिया। उन्होंने कहा, अगर बिना युद्ध के इतने सैनिक शहीद हो रहे हैं, इसका मतलब काम ठीक से नहीं हो रहा है। और इसके अलावा अपने ही भाषण में उन्होंने सरकार की तमाम नीतियों पर भी सवाल उठाए। अब सवाल यह है कि सेना पर सवाल उठाने का मतलब है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नब्ज को दबा देना, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी व्यापार करती है किसका? आपकी सहानुभूति का, आपकी भावनाओं का। उन्हीं भावनाओं में शामिल है इस देशवासियों का सेना के प्रति प्रेम होना। सर्जिकल स्ट्राइक की बात को सामने ला करके बहुत सारी चीजों को उसके शोर तले दबा दिया गया था। सेना के शौर्य, सेना के गौरव पर लगातार बात करते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। सेना के लोगों के बीच में जाते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, वहां फोटो खिंचवाते हैं और कहते हैं कि हमारे लिए आर मतलब सेना से ज़्यादा बढ़ के कोई नहीं है। तमाम सारे मामले ऐसे भी सामने आए जहां पर सेना के नाम से यानी कि आर्मी के नाम से कुछ फेसबुक पेजेस बनाए गए, बाद में उनको मोदी आर्मी कर, करने के बाद कन्वर्ट कर दिया गया और कहा गया देखिए हमारे इतने प्रशंसक हैं। तो ऐसे में जब सवाल मोहन भागवत ने सेना को लेकर उठा दिए हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार पर, यानी कि उनकी मूल नब्ज को ही दबा दिया है, क्योंकि सेना के शौर्य पर हमेशा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इठलाते रहे हैं। एक हैसियत वाले मोहन भागवत का बयान तो आपने सुन लिया, अब मैं आपको बताता हूं नंबर दो की हैसियत रखने वाले सह सरकारवाह भैया जी जोशी का बयान। भैया जी जोशी ने कुंभ में बोलते हुए कहा कि 2025 में बनेगा राम मंदिर, इसको सरकार पर तंज माना गया, सरकार की कुछ नीतियों पर उन्होंने सवाल भी उठाए, लेकिन जब बाद में उनसे पूछा गया कि आपका मतलब है कि ये सरकार कुछ नहीं कर पाएगी, तो उन्होंने उन्होंने कहा कि नहीं, मेरा ऐसा कहना था कि अभी अगर बनना शुरू हो गया तो 2025 तक बन जाएगा। इससे पहले यही भैया जी जोशी तब सवाल उठा चुके हैं जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक इंटरव्यू में यह कहा था कि हमारी सरकार फिलहाल राम मंदिर निर्माण को लेकर कोई अध्यादेश नहीं लाने जा रही है। उस समय भी भैया जोशी ने भैया जी जोशी ने कहा था कि हम हर तरीके से कानून लाने के पक्ष में हैं और हम किसी भी तरीके से कानून ला करके राम मंदिर को का निर्माण करवाएंगे। एक और बना बयान इसी में उन्होंने आगे दिया, उन्होंने कहा राम मंदिर राष्ट्र की चेतना का केंद्र है, करोड़ों करोड़ लोगों की श्रद्धा का केंद्र है। मंदिर तो हजारों हैं, लेकिन इस अयोध्या के मंदिर निर्माण के बाद देश अगले डेढ़ सौ सालों के लिए पूंजी प्राप्त करेगा। हालांकि इस बयान में वो ये कहना जरूर भूल गए, उन्होंने कहा कि राम मंदिर राष्ट्र की चेतना का केंद्र है, करोड़ों करोड़ लोगों की श्रद्धा का केंद्र है। उसके साथ ये और कहना भूल गए कि हमारे लिए और भारतीय जनता पार्टी के लिए सबसे बड़ा राजनीति का केंद्र है। अगर ऐसा नहीं है तो जब वो खुद कह रहे हैं कि हजारों मंदिर हैं देश में, तो एक और मंदिर निर्माण से देश की प्रगति कैसे हो जाएगी, ये बात समझ से परे है। अगर आप कुछ मैजिकल व्यू के माध्यम से देखना चाहते हैं तो इसीलिए हम ये कहते हैं कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ या ऐसे कोई भी संगठन जो जबरदस्त तरीके से कट्टर हिंदूवादी परंपरा को आगे बढ़ाने वाले हैं, वो लॉजिक पर नहीं टिके हुए हैं, वो विज्ञान पर नहीं टिके हुए हैं, वो उसी व्यवस्था पर, पौराणिक सिस्टम पर टिके हुए हैं जहां पर मिथकी चरित्रों के माध्यम से बहुत सारे पात्र और चरित्रों को गढ़ करके कपोल कल्पनाएं प्रकाशित की जाती थीं। भैया जी जोशी का यह भी बयान महत्वपूर्ण हो जाता है कि उन्होंने PM मोदी के बयान पर कहा था कि मुझे तो पता नहीं कि PM मोदी ने क्या बयान दिया, लेकिन देश में हर कोई चाहता है कि राम मंदिर का निर्माण हो। यानी कि 2019 के चुनाव नज़दीक आने लगे तो राम मंदिर की बात भी होने लगी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर हमले भी होने लगे। इन हमलों को इस तौर पर भी देखना जरूरी है कि इस समय कैबिनेट में एक महत्वपूर्ण मंत्री हैं नितिन गडकरी। वो महत्वपूर्ण इसलिए हैं क्योंकि एक तो महाराष्ट्र से आते हैं, नागपुर के संघ मुख्यालय से बेहद करीबी हैं और राष्ट्रीय अध्यक्ष भी रह चुके हैं भारतीय जनता पार्टी की, तो उनके कोई भी बयानों को सामान्य तौर पर नहीं ले सकते। तो उनका पहला बयान मैं आपको बता देता हूं।
उन्होंने कहा, मुझे नेहरू के भाषण पसंद हैं। अपने बयान में जो उन्होंने पूरी बात कही, उन्होंने कहा, सिस्टम को सुधारने को दूसरे की तरफ उंगली क्यों करते हो, अपनी तरफ क्यों नहीं करते हो। जवाहरलाल नेहरू कहते थे कि India is not a nation, it is a population. इस देश का हर व्यक्ति देश के लिए प्रश्न है, समस्या है। उनके भाषण मुझे पसंद हैं तो मैं इतना, इतना तो कर सकता हूं कि मैं देश के सामने समस्या नहीं बनूंगा। जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हर समस्या के लिए नेहरू, उनके खान, गांधी खानदान को दोषी मानते हैं, वहीं पर नितिन गडकरी जैसा महत्वपूर्ण व्यक्ति नेहरू की तारीफ करे तो सीधे-सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर तंज है। दूसरी बात वो कहते हैं कि हार का जिम्मेदार कौन। 24 दिसंबर को एक कार्यक्रम में शामिल होने के दौरान उन्होंने कहा, यदि मैं पार्टी का अध्यक्ष हूं और मेरे सांसद और विधायक अच्छा नहीं करते तो कौन जिम्मेदार होगा। ये तंज कसा गया था जो तीन राज्यों में बुरी तरीके से भारतीय जनता पार्टी हारी। तीन में क्या, पांच राज्यों के चुनाव हुए, वहां पर पांचों में भारतीय जनता पार्टी को जो हार नसीब हुई उसके पर तंज कसते हुए कहा था। एक बात और उन्होंने कही कि सफलता के कई दावेदार लेकिन विफलता का कोई नहीं। क्योंकि अमित शाह अपने आप को राजनीति का चाणक्य मान लेते थे, मीडिया वाले उनकी महिमा मंडन में लग जाते थे जब एक आध जगह कहीं चुनाव जीतते थे, तो ये बिल्कुल ठीक बात है कि विफलता की जिम्मेदारी कोई लेने, कौन कोई लेने को तैयार क्यों नहीं है। तो इसमें उन्होंने कहा था पुणे में एक कार्यक्रम के दौरान, सफलता के कई दावेदार होते हैं लेकिन विफलता में कोई साथ नहीं होता। सफलता का श्रेय लेने के लिए लोगों में होड़ रहती है लेकिन विफलता को कोई स्वीकार नहीं करना चाहता। सब दूसरे की तरफ उंगली दिखाने लगते हैं। इसके अलावा नितिन गडकरी के एक करीबी व्यक्ति हैं, किसान नेता महाराष्ट्र से आने वाले, उन्होंने संघ के प्रमुखों को पत्र लिखकर कहा कि अब मोदी और शाह का युग समाप्त हो चुका है, अब नितिन गडकरी को अगला प्रधानमंत्री बनाना चाहिए। तो इस पर जब उनकी टिप्पणी ली गई तो उन्होंने कहा कि मुझे गंगा प्रोजेक्ट पूरा करना है, एक्सेस कंट्रोल हाईवे का निर्माण करना है, मैं चार धाम रोड और अन्य प्रोजेक्ट को पूरा करना चाहता हूं, मैं जो कर रहा हूं उससे खुश हूं और इसे ही हर हाल में पूरा करना चाहता हूं। ये तो उन्होंने कहा, लेकिन उनके करीबी व्यक्ति जिनको महाराष्ट्र में कैब-, कैबिनेट मंत्री का दर्जा भी दिया हुआ है, वो अगर इस तरीके की बात उठाते हैं कि, अ, दोनों का युग समाप्त हो चुका है और अब भारतीय जनता पार्टी को मोदी शाह से मुक्ति पा लेनी चाहिए, तो इसके कहीं ना कहीं कुछ मायने छुपे हुए हैं। इसके अलावा नितिन गडकरी एक बात पर और तंज कसते हैं, वो कहते हैं हमारे पास इतने नेता हैं और हमें टीवी पत्रकारों के सामने बोलना पसंद है। उन्होंने ये भी कहा कि कुछ लोगों के मुंह में कपड़ा डालकर मुंह बंद करने की जरूरत है। इसके अलावा नितिन गडकरी का एक बयान सरकार के लिए परेशानी का सबब बन चुका है, जब उन्होंने एक मराठी चैनल को <laughs> दे रहे इंटरव्यू में कहा था कि सत्ता में आने के लिए साल 2014 के लोकसभा चुनाव में भाजपा ने लोगों से झूठे वादे किए थे। हमें उम्मीद नहीं थी कि हम सत्ता में आएंगे, इसलिए हमें सलाह दी गई थी कि जनता से बड़े-बड़े वादे करो। अब हम सत्ता में आ गए हैं तो लोग हमारे वादे याद दिलाते हैं, लेकिन अब हम मुस्कुराते हुए आगे बढ़ जाते हैं। ये तंज कसा गया था अमित शाह के उस बयान पर जिसमें उन्होंने कहा था कि 15 लाख रुपए अकाउंट में डाम-, डालना तो चुनावी जुमला था और चुनाव में इस तरह के वादे कर दिए जाते हैं। अब आपने पूरी बातें सुन ली। ये तीनों लोगों के बयान इसलिए महत्वपूर्ण हैं क्योंकि तीनों ही संघ में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। दो लोग संघ में सीधे सीधे तौर पर और नितिन गडकरी संघ में अप्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष तौर पर करीबी माने जाते हैं। उनकी स्कूटर से शुरू हुई जो पॉलिटिक्स शुरू की थी उन्होंने, वो संघ के मुख्यालय से ही निकली थी और नागपुर के गलियारों में घूमते ही हुए ही उन्होंने राष्ट्रीय अध्यक्ष के बाद में ये केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री तक का पद का सफर अपना तय किया है। तो ऐसे में क्या भारतीय जनता पार्टी एक ओबीसी के तौर पर लाए गए प्रधानमंत्री से उनका मन भर चुका है? ये सवाल इसलिए भी बड़े हो जाते हैं क्योंकि सुप्रीम कोर्ट से लेकर सीबीआई, आरबीआई, ईडी यानी कि प्रवर्तन निदेशालय, सीबीसी यानी कि केंद्रीय सतर्कता आयोग और आईबी यानी कि इंटेलिजेंस ब्यूरो, ये सभी ऐसे संस्थान हैं जिन, जिनको स्वायत्तता के लिए जाना जाता है, अपनी स्वतंत्रता के लिए जाना जाता है और देश के मजबूत संस्थानों यानी कि संवैधानिक संस्थानों के तौर पर जाना जाता है। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यकाल में इन सभी संस्थानों की शक्तियों का का हनन हुआ है और इन्हीं, इन सभी संस्थानों के कार्यकलापों और की, की कार्यशैली पर भी सवाल उठे हैं। तो स्वाभाविक तौर पर जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कमजोर होते दिख रहे हैं तो उन पर एक बार फिर से शायद संघ दाव लगाना नहीं चाहता है। एक सवाल यह भी बहुत तेजी से उठ रहा है कि राफेल डील जिस समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की थी, उससे लेकर अभी तक देश को तीन रक्षा मंत्री मिल चुके हैं। मनोहर पर्रिकर बीच में अरुण जेटली रहे कुछ समय के लिए और निर्मला सीतारमण अभी रक्षा मंत्री के तौर पर हैं। तो क्या तीनों रक्षा मंत्रियों को इस फैसले से अनभिज्ञ रखा गया? क्या इन तीनों रक्षा मंत्रियों को इस फैसले के बारे में कुछ भी बोलने से मना किया गया? क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जानबूझ करके अनिल अंबानी की कंपनी को फायदा पहुंचाना चाहते थे, क्योंकि अनिल अंबानी भारी घाटे में उनकी कंपनियाँ चल रही थी? तो ऐसे में सवाल यह भी उठता है कि राफेल डील के मामले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संसद से लेकर सुप्रीम कोर्ट में क्या झूठे तथ्य प्रस्तुत किए हैं? द हिंदू की जो रिपोर्ट सामने आई है उसने पूरे देश भर में इस बहस को फिर से जन्म दे दिया है कि क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जानबूझकर कांग्रेस के समय में खरीदे जा रहे राफेल विमानों की कीमत 41% ज्यादा के दामों पर खरीदी ताकि लाभ हो सके सीधे सीधे अनिल अंबानी को। उसमें यह भी सवाल उठे कि देश की जो खुद की एक संस्था है H A L, Hindustan Aeronautics Limited, उसको आपने विमान बनाने का ठेका न देकर अनिल अंबानी को क्यों दिलवाए गए? तो बहुत सारे सवाल ऐसे उठ रहे हैं जिन पर कांग्रेस सीधे तरह पर तौर पर हमलावर है। इसमें भारतीय जनता पार्टी की जो इमेज है उसको भी धक्का लग रहा है, संघ प्रायोजित जो भारतीय जनता पार्टी है उसको भी धक्का लग रहा है। अब अपनी डैमेज कंट्रोल के रूप में संघ के नेताओं को खुश करने के लिए भले ही 10% सवर्ण आरक्षण का झुंझुना दिया गया हो, लेकिन वो झुंझुना भी इतना काम कामयाब होता नहीं दिखता, क्योंकि सवर्णों का एक बड़ा वर्ग जो आठ लाख से नीचे गरीबी रेखा में आएगा, जब वो इसी में समाहित हो जाएगा तो फिर 40 परसेंट जो खोला हुआ है उस पर आखिर कौन जाके फाइट करेगा, या इन इन 10 परसेंट वालों को वहां लाभ होगा कि नहीं होगा। मतलब बहुत सारे प्रश्न ऐसे हैं जो अनियंत्रित हैं। तो कुल मिलाकर के आरक्षण पर जो हमला करते थे सवर्ण, अब उनको खुद का जब 10 परसेंट आरक्षण दे दिया गया है तो आरक्षण पर हमला नहीं कर पाएंगे, ये मजाक नहीं बना पाएंगे कि पेट में कैंची छोड़ दी छोड़ देते हैं आरक्षण वाले, ये सवाल नहीं पूछ पाएंगे कि क्या आरक्षण वालों से आप दिखाने जाएंगे कि नहीं जाएंगे, यानी कि देश की प्रतिभा को जो नुकसान पहुंचाने की बात करते थे वो भी नहीं कर पाएंगे। अब उससे कितने सवर्ण खुश होते हैं कितने नहीं होते हैं, ये तो आगे का रुख तय करेगा, 2019 का चुनाव तय करेगा। लेकिन इन सारी गतिविधियों को देखते हुए हम इतना जरूर कह सकते हैं कि शायद राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का मन भर चुका है ओबीसी के नाम से लाए गए एक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से, और स्वाभाविक तौर पर जब उनसे मन भरा है तो उनके सिपह सालार जिनका कार्यकाल खत्म होना ही है, अमित शाह से भी मन भर चुका है। तो क्या अब ये जोड़ी विदा लेगी भारतीय जनता पार्टी से? ये उनका अंदरूनी मामला है, हम इसमें कुछ नहीं कहना चाहते हैं, लेकिन परिस्थितियों के हिसाब से जो हमें दिखा वो हमने आपको बताया। क्या होता है नहीं होता है ये आपके सामने भी रहेगा, हमारे सामने भी रहेगा। आप देखते रहिए National Janmat. धन्यवाद।
तो अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और उस बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, जिससे जो मेरे न्यू वीडियो हैं वो आप।